भावुक आल्हा भैया दूज की सबको हम रहे आज सुनाए। लिखी है मुन्ना बाज कवि ने रही संजो बघेले गाए। पर्व प्यारा भाई बहन का हंसी खुशी सब इसे मनाए। बड़ी निराली इसकी महिमा, बड़ी निराली कथा बताएं। दो दिन बाद दिवाली के ये भैया दूज आए त्योहार। भाइयों के प्रति बहनों के उमड़ पड़े सीने में प्यार। रखे व्रत बहने भाइयों के लिए दुआएं करे हजार। चंदन रोली तिलक लगा लंबी आयु की करे पुकार। करे याचना ईश्वर से यमुना में करके स्नान। संकट दूर रहे भाइयों के, रखे कुशल उनको भगवान। भाई भी छूते चरण बहन के, हाथ जोड़ करते सम्मान। श्रद्धा के अनुसार उपहार भेंटे करते हैं ये दान। अपने हाथ खिलाती मीठा बहन भाइयों को इस रोज। सबसे प्यारा पर्व लगे सब बहनों को भैया दूज। भाइयों के घर लेके आती लड्डू रसगुल्ले और लोज। बहन के हाथों मीठा खाकर नटखट भैया करते मौज। कथा शुरू इस तरह से होती, सुनो रे भक्तों करके ध्यान। कथा शुरू इस तरह से होती, सुनो रे भगतो करके ध्यान। यम भाई और बहन थी यमुना, सूर्य देव की दो संतान। सूर्य देव के यम और यमुना नामक हुई थी दो संतान। व्यस्त हुए यमलोक में इतने, बहन करे थी उनका ध्यान। भाई से मिलने की खातिर हो रही थी यमुना भी परेशान। बार बार ये करे निवेदन, भैया आओ बहन के द्वार। तरस रही है आंखें हमारी, करने को आपका दीदार। बहन भाई का रिश्ता ऐसा जाने है सारा संसार। रक्षक होता भाई बहन का, बहन प्राण दे भाई पे बार। रक्षक होता भाई बहन का, बहन प्राण दे भाई पे वार। तब एक विधि बनाई हमने, करके मन में सोच विचार। सारे कैदी मुक्त कराए, जाओ अपने तुम घर बार। याद तुम्हें भी करता होगा दुनिया में सबका परिवार। कैदी छूट गए घर अपने, यम आए बहना के द्वार। देख यम भाई को यमुना खुश हो गई बेसुमार। लग गई खातिरदारी में जैसे आ गए राजकुमार। अच्छे वस्त्र पहनाए उसको, आभूषण पहनाए हजार। बढ़िया भोजन भाई की खातिर बना के कर दिया है तैयार। बढ़िया भोजन भाई की खातिर बना के कर दिया है तैयार। अपने हाथ खिलाने बैठी और खाओ कहे बारंबार। यम हो गए अति प्रसन्न जब देखा ये बहना का प्यार।
बोले क्या मांगोगी मांगो, भैया देने को तैयार। महंगे से महंगा मेरी बहना आज मांग लो तुम उपहार। तब यमुना यम से बोली है मुझे दे दो बस ए वरदान। हर भैया आए बहना के, बहन करे उसका सम्मान। ये दिन एक त्योहार सब बन जाए, इसका सभी करे सम्मान। कहा तथास्तु यमराज ने यमुना को हुई खुशी अपार। वरदान भाई से मिला बहन को, भाई आए बहना के द्वार। सदा अमर है सदा रहेगा बहन और भाई का प्यार। उसी रोज से जाए मनाया भैया दूज का त्योहार। एक कथा इसमें जुड़ी है, एक माँ के थी दो संतान। एक भाई था एक बहन थी, बहुत चतुर भैया नादान। बहन लड़ाकू और झगड़ालू, लड़ती थी भैया के साथ। गाली देती थी भैया को, नहीं बने थी दिन और रात। एक दिन बोला भैया माँ से, जाऊं बहनक में ससुराल। बहुत दिनों से याद बहन की आ रही है मुझको फिलहाल। बहुत दिनों से याद बहन की आ रही है मुझको फिलहाल। माँ बोली मत जा तू उसके देगी गाली बेसुमार। बात बात पे होती रहती तेरी और उसकी तकरार। एक नहीं मानी भैया ने, फिर भैया चला बहन के द्वार। नदी किनारे जैसे ही आया करने नदिया के वो पार।
नदी उफान कर आई सामने, बोली देव डूबों के मार। भैया बोला हाथ जोड़कर पहले जाऊं बहन के द्वार। उधर से जब आ जाऊं लौट कर मुझे डुबो कर देना मार। ये सुनकर फिर उतर गई थी नीचे को नदिया की धार। ये सुनकर फिर उतर गई थी नीचे को नदिया की धार। उसके पार सांप मिला राह में, मार के बोला यूं फुनकार। आज डसूंगा तुझे मुसाफिर, देर करूं ना मैं तत्काल। फन चौड़ा कर सांप ने बोला आज आ गया तेरा काल। हाथ जोड़ कर भैया बोला जाऊं बहना की ससुराल। उधर से जब वापस आऊंगा तब बन जाना मेरा काल। हट गए सांप भी फिर आगे से, भैया दौड़ा करी न देर। कुछ आगे चलते ही आगे पाया खड़ा लंडूरा शेर। दहाड़ मार कर बोला उससे आज नहीं है तेरी खैर। दहाड़ मार कर बोला उससे आज नहीं है तेरी खैर। मार के तुझको मैं खाऊंगा, करूं नहीं एक पल की देर। उससे भी भैया ये बोला सुन लो जंगल के महाराज, मुझे न रोको बहन मैं तो जाने को निकला हूँ आज। रहा ये वादा जब लौटूंगा खा लेना मुझको महाराज। सच्चा हूँ इंसान एक मैं, ना झूठा ना धोखेबाज। शेर ने भी दिया छोड़ रास्ता, देखे भाई बहन का प्यार। नदी से बाधा सांप से बाधा, शेर से करके कौल करार।
वापस की बातों को सबने ही मन में कर लिया स्वीकार। जान बचा कर उन तीनों से भाई गया बहन के द्वार। बड़ी बहन ने द्वार पे देखा, खड़ा था देखो छोटा भाई। दौड़ कलेजे से चिपकाया, चार पांच फटकार सुनाई। क्यों तू यहाँ अकेला आया, क्यों ना मैया संग में आई। सफर दूर का इतना ज्यादा करने में ना दहशत खाई। मुँह की कड़वी थी वो बहना, मन की एकदम साफ बताई। फिर बैठाया बड़े प्यार से, दौड़ के ठंडा पानी लाई। बाण चुभे ना मेरे भाई के, चार पाई पे दरी बिछाई। बढ़ियन भोजन बना के बहना बोली, खाना खा ले भाई। बढ़ियन भोजन बना के बहना बोली, खाना खा ले भाई। पहला निवाला अपने हाथ से लगी खिलाने वो माँ जाई। तब आंसू भर आया भैया, सारी बातें उसे बताई। आज आज का भाई तुम्हारा, कल ना जिंदा देगा दिखाई। नदी शेर और सांप से वादा करके आया हूँ माँ जाई। जाऊं इधर से जब मैं वापस दूंगा, जिंदा नहीं दिखाई। सुनकर सारी बात बहन ने फिर से दो फटकार लगाई। मर्द का बच्चा होकर रोता, खाना खा ले चल तू भाई। साथ चलूंगी कल मैं तेरे, तुझको चिंता काहे सताई। साथ चलूंगी कल में तेरे, तुझको चिंता काहे सताई। कल मैं रक्षा करूंगी तेरी, इतना ना मन में घबराए। एक बहन के होते उसके भैया को ना कोई सताए। तू नादान अभी है भैया, तुझ में अकल जरा भी ना है। निश्चित होकर खाना खा ले, मन में ना तू अब घबराए। सुनकर बातें बड़ी बहन की, फिर भैया ने रोटी खाई। अगले दिन फिर हुआ सवेरा, बहन पति के पास में आई। बोली स्वामी आज्ञा दे दो, लेने को आया है भाई। पति बहन से हंसकर बोला, जाओ भाई का साथ निभाई। बड़ा ही भावुक आल्हा है ये, sanjo baghel ने दई सुनाई, sanjo baghel ने दई सुनाई।